साथियों, Odisha में स्वास्थ्य सुविधाएं बढ़ाने के साथ ही सड़क संपर्क, कनेक्टिविटी को मजबूत करने का काम भी केंद्र सरकार द्वारा तेजी से किया जा रहा है। राज्य के तमाम दुर्गम क्षेत्रों को सड़कों से जोड़ने के लिए योजनाओं को गति दी जा रही है। गांव और शहरों में सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है। Odisha में नेशनल हाईवे की लंबाई दस हजार किलोमीटर तक करने की तरफ केंद्र सरकार तेजी से आगे बढ़ रही है। इसी लक्ष्य के तहत आज सड़कों, हाईवे से जुड़े चार प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास किया गया है। चांदी खोले भद्रक सेक्शन और टांगी पुईटोला सेक्शन की सिक्स लेनिंग हो, कटक अंगुल सेक्शन का चौड़ीकरण हो या फिर खंडगिरी फ्लाईओवर का निर्माण, करीब साढ़े चार हजार करोड़ रुपए के ये तमाम प्रोजेक्ट Odisha के विकास में अहम भूमिका निभाने वाले हैं। इन सुविधा से लोगों का आना जाना आसान होगा, व्यापार कारोबार करना भी आसान होगा। साथियों, Odisha के इंफ्रास्ट्रक्चर में जैसे जैसे विस्तार हो रहा है, वैसे वैसे यहां उद्योग धंधों के लिए भी नए रास्ते, नए अवसर खुल रहे हैं। विशेष तौर पर तेल और गैस के क्षेत्र में Odisha का भविष्य बड़ा उज्जवल है। पारादीप-हैदराबाद पाइपलाइन Odisha को नई पहचान देने वाली है। यहां के युवाओं के लिए रोजगार के अनेक नए अवसर पैदा करने वाली है। करीब 1200 किलोमीटर की ये पाइपलाइन Odisha के साथ-साथ आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की पेट्रोलियम पदार्थों की जरूरत को भी पूरा करेगी। पारादीप रिफाइनरी से निकला पेट्रोल, डीजल, केरोसिन और हवाई जहाज का ईंधन अनेक शहरों और गांवों की जरूरत को पूरा करेगा। करीब चार हजार करोड़ रुपए की लागत से तैयार होने वाला इस प्रोजेक्ट के तहत बहरामपुर, विशाखापट्टनम, राजमुंद्री और विजयवाड़ा में डिलीवरी कम पंपिंग स्टेशन बनने हैं। इस पाइपलाइन के बन जाने के बाद Odisha एक प्रकार से पूर्वी भारत का पेट्रोलियम हब बनने जा रहा है।